जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं गाजर के जूस से gajar ka halwa। तो कभी खाया है आपने? नहीं खाया है तो वीडियो पे बने रहिएगा एंड तक। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नहीं पसंद आती है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो मुझे पता चलता रहता है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए इस गाजर के हलवे को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें गाजर को लेना है धो के। तो एक किलो गाजर लिए हमने। तो अब हम इसका जूस निकाल लेंगे। तो हमने जूसर से जूस निकाला है। अगर आपके पास जूसर नहीं है तो मिक्सी से भी निकाल सकते हैं। तो मिक्सी में थोड़ा पानी ऐड करना होगा, तभी जूस निकलेगा। और कपड़े से छान लेंगे तो हमें पतला जूस मिलके तैयार हो जाएगा। तो इधर हमने जूस निकाल लिया है। तो एक किलो गाजर में आधा चुकंदर हमने ऐड कर दिया था कलर के लिए। तो हमारे जूस का कलर बहुत ही अच्छा निकल के आया है। अब लेंगे एक बाउल, उसमें सभी जूस को ट्रांसफ़र कर देंगे और इस जूस में ऐड करेंगे आधा कप अरारोट पाउडर। तो ना तो आज हमें दूध चाहिए, ना मावा, ना मिल्क पाउडर। आज हम बनाएँगे अरारोट से ही बहुत ही टेस्टी हलवा बनेगा फिर भी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो गाजर का जूस निकालते समय हमने इसमें आधा चुकंदर ऐड कर दिया था, इसलिए इसका कलर चेंज नहीं हुआ है।
अगर
आपके पास चुकंदर नहीं है तो इसकी जगह आप फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब लेंगे हम चीनी। तो डेढ़ गिलास दूध के लिए हमें डेढ़ कप ही चीनी चाहिए, तो डेढ़ कप चीनी हमने ले ली है और इसे कढ़ाई में ऐड करें और आधा कप पानी ऐड करेंगे और चीनी मेल्ट होने तक इसे पका लेंगे। कोई भी तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस चीनी मेल्ट हो जाए, बस चाशनी हमारी तैयार हो जाएगी। तो पता नहीं क्या हुआ था, हमारा कैमरा ऑन करना भूल गए थे, तो चाशनी हमने बना ली है। तो फ्रेंड्स आप इसी तरह से बना लें। उसके बाद जो जूस हमने बना के रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से चलाते हुए। तो अरारोट तले में बैठ जाता है, इसलिए हमें चला के ही इस जूस को ऐड करना है इस चाशनी में। चाशनी में जूस ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पे हमें लगातार चलाते हुए इसे पकाना है, बिल्कुल भी मीडियम हाई फ्लेम नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स अब तो आप समझ गए होंगे कि हम कराची हलवा बना रहे हैं। तो इसी तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे इसे और थोड़ा थोड़ा घी ऐड करते हुए हमें पकाना है। तो फ्रेंड्स हमें लो फ्लेम पे ही पकाना है, नहीं तो ये हलवा जलने लगेगा और पकेगा नहीं। तो इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा घी इसमें ऐड करते रहेंगे और इसे पकाते रहेंगे। तो टोटल हमें पंद्रह मिनट लगेंगे इस हलवा बनाने में और हलवा हमारा बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें पकाना है इसे। तो इधर हम कर लेंगे एक ट्रे या टिफ़िन ग्रीस, तो जिसमें भी हमें इस हलवे को सेट करना है उसमें इस तरह से ग्रीस कर देंगे और लगा दिया है हमने बादाम, थोड़े से पिस्ता और तरबूज के बीज। तो इस तरह से हमने लगा दिए हैं। उधर हमारा हलवा भी बन के तैयार हो गया है। तो इस तरह से चेक कर लें फ्रेंड्स, थोड़ा सा इस बैटर को लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे देखेंगे कि ये सेट हो रहा है या नहीं। अगर हाथ में नहीं चिपक रहा है तो ये परफेक्ट सेट होने के लिए तैयार है और इसे गैस को करेंगे बंद और सभी हलवे को हम करेंगे उस कंटेनर में ट्रांसफ़र।
तो इस तरह से सभी हलवे को हम कर देंगे ट्रांसफ़र और सेट कर देंगे इसे स्पैचुला या चम्मच से किसी से भी और रख देंगे इसे ठंडा होने के लिए। ठंडे होने के बाद ये सेट हो जाता है बहुत ही जल्दी और उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे अपने मन चाहे शेप में। तो इस तरह से हमने सेट कर दिया है, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इधर हमारा हलवा ठंडा हो चुका है, उसके बाद इस तरह से प्लेट लेंगे और इसे पलट लेंगे, बहुत ही आसानी से निकल आता है। तो टोटल हमने दो ही चम्मच घी इसमें ऐड किया है, बहुत ज़्यादा नहीं किया। आप चाहें तो इसे इसमें घी ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से ये हलवा निकल निकल आया है। आप इसे करेंगे कट तो आप देख सकते हैं, देखने में ही इतना सुंदर है, बहुत ही टेस्टी बना था। एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करिएगा। तो अब कर लेंगे इसे कट। तो कट करने में थोड़ा चाकू में चिपकता है क्योंकि स्टिक थोड़ा स्टिकी होता है इसलिए तो इस तरह से काट लेंगे। हमने छोटे छोटे पीसेस में काटा है, आप अपने मन चाहे शेप में काट सकते हैं, बड़े या छोटे पीस में। तो सभी हलवे को काट के और सेट कर लेंगे एक प्लेट में। तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी ये कराची हलवा बन के तैयार हुआ है। आप सोच भी नहीं सकते कि गाजर से भी ये हलवा बन सकता है। तो आप देखिए, देखने में ही इतना टेस्टी लग रहा है, खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब इसे प्लेट में लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मिलते रहेंगे ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।